हेलो प्रेंट्स नमस्कार स्वागत है सभी का मोस्ट वेलकम है आप सभी इंडिया के लार्जेस्ट e-learning प्लेटपॉर्म धानकेडमी के यूटूब चैनल लेट्स क्रेक एंपी जाम्स में मैं हूँ आपका एजुकेटर मैं हूँ आपका एजुकेटर नीरज पांडे आप सभी का स्वागत है मोस्ट वेलकम है आप सभी इस सेशन में लेट्स क्रेक एंप इजाम्स का ये यूटूब का चैनल यह आप लोगोने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस पर्ट यूट की लर्निंग ढब से नहीं चुड़े हैं और इसके साथ साथ unakademy के learning app और एक्स्पीरेंश नहीं लिया अधी फ्री प्लस लैसल का तो जरूर अंधी की लर्निंग आप जॉइन्य करें बहुत ही बहतरीन तरीके से आपकी तयारी होगी अनक येडरी के लीगगा ऊद डाउनलोड करने, इंस्टाल करने और इसके बाद मोबाइल नंबर और इमेल आईडी के माध्यम से फ्री रेजिस्ट्रेशन है, रेजिस्ट्रेशन करने और अपना गोल सलेट करने अपना चाहूंगा कि अनएकडमी की लर्निंग अपर आप प्री क्लास भी जॉइन कर सकते हैं, अपसे कोड मागा जाएगा प्री क्लास को अनलॉक करने के लिए तो आप कोड टाइब करने के लिए पांडे, किसी भी एजुकेटर की प्री क्लास, किसी भी एचिप टीचर की प्री क्लास, आप इस कोड का को टाइब करने के लिए आपको बॉक्स आएगा, यहाँ पर टाइब करने के लिए तो आप ट follow करने जिससे आपको समय पर notification प्राद दो सके और साथी साथ आप सभी को बताना चाहूंगा कि recorded classes और live classes दोनों जोइन कर सकते हैं इस code का प्रयोग करके मेरे profile पर special classes का नाम से जितनी भी classes हैं उनको आप recorded देख सकते हैं जैसे मदपदेश का प्राची नितिहास है संपूर मदप बजे से जरूर जोइन करें सभी लोग साड़े च्छे बजे और साड़े आठ बजे से आप सभी के लिए एक बहतर विकल्प है अनकेडमी के साथ फ्यारी करने का साथ इस साथ आप सभी के लिए MPPSC, Daily T20 Series इसका भी आप फायदा उठा सकते हैं और इसके अलाबा आप सभी क को बताना चाहूंगा कि अनकेडमी की साथ फ्रीक्री मारे पर प्रकार के सालग करते हैं इसके अलाबा प्लस बसक्राफ के स्टब्सक्रिशन के माधिर से प्राप्ट होते हैं लेकिन बहुत एकीपायटी नाम मात्र का सब्सक्रिशन के चार्चे जहें जिनको आप यह सिंग अपनर एक्याप्ट ड्रक्राफ की मैंग्चीं प्लस अंसर रैटिंग बैच यह सब कुछ मात रेक्षिंगल स्ञुक्रिश्चिंग और ब्यापं के वैचेज भी उसी सब्सुक्रिश्चिंग से आप जयॉइन कर सकते है »Nothing और आप सबी के लिए बता दौन एक limited period offer भी है अभी subscribe करें और ये limited period offer का लाग उठाएं code use करने पर आपको 10% का discount तो मिलेगा ही साथी साथ यह आप 12 महीने का subscription लेते हैं तो 2 महीने का extra subscription प्राप्त होगा यह आप 24 months का subscription लेते हैं तो 3 महीने का आपको extra subscription प्राप्त होगा यह आपके लिए मौका है सुनेहरा मौका अनेकेडमी की learning app का subscription लेकर करके एक बहतरीन दिसा में त्यारी करने का 10% का discount भी मिलेगा रेफरल code use कीजे पी ए ए ए ए बाइट टाइप कीजे और apply कीजे जैसे ही आप apply करेंगे आपको 10% का instant discount प्राप्त होगा 7,920 रुपे 660 रुपे मंतली आउसत के साथ 12 महीने का और 11,520 रुपे 480 रुपे मंतली आउसत के साथ 24 मेंस का लेकिन यहाँ पर 12 महीने के स्थान पर 14 महीने और 24 महीने के स्थान पर 27 महीने का subscription आपको प्राप्त हो राया भी वर्तमान है तो स्वागत है सभी का most welcome है good morning good morning सभी का स्वागत है चलिए सेसन को स्टार्ट करते हैं 11 बजे से यह संपूर्ण जीके का सभी परिछाओं के लिए और 12 बजे से complete economics का सेसन दोस्तों कल याद रखेगा कल साम को चार बजे से कल इसी लेट्सक्राइक के यूटूब के चैनल पर एक सेसन रखा है मैंने ask me anything इसका मतलब कि आप जो है आपकी तयारी से संबंदित किसी भी प्रकार की जानकारी क्वेश्चन आप सवाल कर सकते हैं कल साम को चार बजे इसी लेट्सक्राइक के यूटूब के चैनल पर तो सभी का स्वागत है रादे रादे नमस्कार मोस्ट विलकाम सभी का स्वागत है most welcome है hello hello namaskar very good morning to all of you first question है आप सभी के सामने good morning good morning चलिए बिल्को सही answer is card D that is stages answer is card D next question पर चलते हैं कि सभी का स्वागत है good morning next question है सबसे प्रकास में ग्रह कौन सा होता है शालू सिंग जी good morning काफी दिनों के बाद आपका आगमन हुआ सभी का स्वागत है राम बाभू मैतों जी hello नवस्कार good morning most welcome है सभी good morning रिमान सी good morning सबसे प्रकास में क्रह कौन सा आपको बताना है answer is a that is Venus विल्कुल सही है next question पर चलते हैं डेटा को प्रोसेस करने के लिए computer कौन सी वहांसा का इस्तिमाल करता है computer usage which language to process the data इसका answer जो है answer होगा इसका binary विल्कुल सही है answer होगा इसका binary language next question है निम्कित में से कौन एक सेस तीन से अलग है आपको बताना है इसमें से तीसरा चार है चार में से एक जोड़ा मैच नहीं करता है वह कौन सा जोड़ा है hematite, magnetite, limonite, bauxite good morning सर्प्रा, सिल्पकार जी good morning जल्दी से बताएंगे answer होगा इसका D, bauxite विल्कुल सही है answer है D, bauxite next question next question है, unacademy की learning app पर इस saturday और sunday भी unit wise test होगे MPPSC के लिए unit wise test saturday sunday को सभी लोग join करेंगे, बिल्कुल प्री रहेंगे आप सभी के लिए timing मैं आपको बता दूँगा, good morning, good morning साथ test होगे इस बार unit wise test, साथ unit के इसका answer जो होगा, exothermic reaction, answer होगा इसका A religious energy by light or height, answer होगा इसका A, next question है where is the Ranakpur Jain temple located, Ranakpur Jain मंदीर आपको बताना है कहाँ पर रवस्तित है, where is Ranakpur Jain temple is situated चलिए, good, answer होगा इसका, answer इसका D, राजिस्थान है, answer है D, काफी लोगों ने सही answer दिया, next question है, ध्यान से पढ़ेंगे और answer देंगे, गंगा डॉल्फिन किन राज्चों में प्रमकुरूप से मिलती है, गंगेस डॉल्फिन Good morning, good morning, answer जो होगा इसका, answer जो होगा इसका, सबसे उप्युक्त जो answer है, वो सभी होगा, answer होगा इसका, सभी, उप्रोक्त सभी है, अल्प मात्रा में, अल्प मात्रा में यत्रे तत्रे, answer होगा इसका D, बिल्कुल सही, काफी लोगों ने सही answer दिया, next question है, अल्प मात्रा में, भारत में कितने केंद सासित प्रदेश हैं आपको बताना है, भारत में केंद सासित प्रदेशों की संख्या, चलिए, बिल्कुल सही है, answer होगा इसका, स्वारी, केंद सासित प्रदेशों की जो संख्या है, भारत में, पर भॉर त्रबीर्ट्रमेंस आंसर जोगा इसका आप्सन नहीं है आंसर इसका एट इसको सही कर लेंगे डीक है आठ केंदे शासित प्रदेशम वर्त्मान में नेक्स्सेड पर चलते हें स्वन मंदिर का असली नाम आपको बताना है स्वन मंदिर का असली नाम What is the original name of the golden temple स्वन मंदिर का असली नाम बताना है आपको चलिए बिल्कुल सही है आंसर उगस का A गुरद्वारा हर्मिंदर शाय आंसर उगस का A next question is जेरहिन नमस्कार निम्नमे से कौन से राज में 20 प्रसित्य खचराहू मूर्थियां रखी गई है in which of the following states the world famous Ethan saa scriptures are placed answer होगा इसका answer होगा इसका D मत वदेश के चतर पूर्चिले में मत वदेश answer होगा इसका खचराहू मत वदेश के सबसे बड़ा दीप इसमें से कौन सा आपको बताना है इसमें से कौन सा आपको बताना है विश्व का दूसरा सबसे बड़ा दीप आंसर जोगा इसका आंसर इसका C that is New Guinea सेकंड लार्जेस्ट पूचा है फर्स्ट नी पूचा सेकंड लार्जेस्ट New Guinea next question है कुछ लोगों ने ही सही आंसर दिया है next question आपको बताना है पहले आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन कहां पर हुआ था where was the first modern olympic games held answer जोगा इसका answer जोगा इसका C that is Athens बिलकुर सही है answer होगा इसका C next question है ध्यान चंद एक प्रसीद क्या थे ध्यान चंद आपको बताना है किसलिए famous थे चले बिलकुर सही है answer होगा इसका प्रशिद होकी खिलाडी होकी के चादुगर भी कहे जाते हैं answer होगा इसका B next question द्रूना चार एवार्ड को किसको दिया जाता है द्रूना चार एवार्ड इस गिवें टू द्रूना चार पुरुषकार आपको बताना है किसको दिया जाता है answer होगा इसका खेल प्रशिच्चक को बिलकुर सही है answer होगा इसका खेल प्रशिच्चक को next question है निम्न में से कौन सी social networking website नहीं है which among the following is not a social networking website नमिता ठाकूर जी अभी काफी समय लगेगा उसमें काफी समय लगेगा social networking site नहीं है answer जो होगा इसका answer इसका c wikipedia बिलकुर सही है answer होगा इसका c next question आयकर अधिनियम के उनसान मिकित में से कौन सा आय वर्ग सुपर वरिष्ट नागरिकों के लिए उप्यूप्ट है according to the income tax act which of the following is age group will be applicable for super senior citizen answer है more than 80 80 असी वर्ष के उपर answer है more than 80 super senior citizen पूछा गया senior citizen नहीं next question है भारत की समसे गहरी खदान कौन सी कहां पर अवस्तित है deepest mind in India is located at deepest mind in India answer is class c विल्पूस सही है answer होगा इसका c next question पर चलते हैं the god of small things यह पुस्तक है यह पुस्तक किसकी रचना है किसने लिखी है the god of small things the god of small things किसकी रचना आपको बताना है answer जोगा इसका बिल्कु सही है answer इसका d that is next question बिशम का चुनाव करना इसमें से find the odd one out find the odd one out बिल्कु सही answer होगा इसका c b n चान की उपर की तीनों जोहें यह politicians थी next question है किस राज को भारत का गुलावी सहर कहा जाता है which city is called pink city of India answer होगा इसका d जैपूर बिल्कु सही है answer is d जैपूर next question है निम्ने में से कौन सा राज पश्चिम मेंगौल की सीमा पर नहीं है which of the following state is not on the border of West Bengal West Bengal की सीमा पर नहीं है answer होगा इसका a that is त्रिपूरा बिल्कु सही है answer होगा इसका a त्रिपूरा next question पर चलते हैं नागर्जुना सागर बाध अभियारेंड किस जिले में अवस्तित है नागर्जुना सागर टाइगर सरी बाग अभियारेंड बाध नहीं है बाध अभियारेंड नागर्जुना सागर बाध अभियारेंड आपको बताना है नागर्जुना सागर टाइगर रिजर्व किस राज में अवस्तित है जल्दी से बताना है answer होगा इसका b आंद्रपदेश विल्कु सही है answer है b आंद्रपदेश next question पर चलते है निम्न में से किसका लोग सभा में सबसे बड़ा प्रतिनिद्द्द है किस राज का सबसे ज़्यादा प्रतिनिद्द्द है आपको बताना है लोग सभा में which of the following state is the largest representation in the लोग सभा answer जो होगा इसका answer is C उत्तरपदेश सी सीटों के साथ answer is C next question है बारत में सबसे लंबे समय तक मुक्कमंत्री रहने वाली महिला कौन सी थी who has been the longest serving women chief minister in India answer होगा दिली के मुक्कमंत्री थी सीला दिचित answer is C सीला दिचित next question है निम्न में से कौन सा इस थल सिखों के पांच में गुरु गुरु अर्जुन साहिब द्वारा डिचाइन किया गया था which of the these landmarks was designed by the fifth Sikhi Guru गुरु अर्जुन साहिब answer होगा इसका B golden temple विर्कुल सही है answer होगा इसका B golden temple next question है इम्न में से किसने प्रसित पुस्तक गोविंद गीत गोविंद की रचना की है विर्कुल सही है answer होगा इसका C.J. देव ने next question है तान सेन आपको बताना है किसके दरवार में रहते थे तान सेन lived in the poor top आपको बताना है तान सेन इन में से किसके दरवार में रहते थे इसका answer होगा C बिल्कुछ सही है answer is C अकबर पफरिंग हो रही है तो प्रीज आप एक बार refresh कर लें network की problem हो सकती है प्रूना आपको बताना है इन में से किस देश की मुद्रा है आज़रोगा इसका आज़रोगा इसका C Sweden आज़रोगा इसका C Sweden विल्कुछ सही है नेक्स क्रेशन है पेसाबर सहर निम्र्कित में से किस देश में अवस्तित है पेसाबर सहर आपको बताना है किस देश में अवस्तित है आज़रोगा इसका आज़रोगा इसका B पाकिस्तान विल्कुछ सही है आज़र है B पाकिस्तान नेक्स क्रेशन पर चलते हैं भारती राश्टी जंडे के चक्र का रंग क्या है बारती राश्टी जंडे का चक्र बताना है आपको चक्र के रंग है आंसर इसका D विल्कुछ सही है आंसर होगा इसका D आंसर इसका D नेक्स क्रेशन पर चलते हैं पंडित भीम सेंच जोसी किस छेत्र से समबंदित थे इनको भारत रत्रत में चुका है बताना है पंडित भीम सेंच जोसी का संबंदि किस छेत्र से था चलिए बिल्कुछ सही आंसर होगे इसका C संगीत के छेत्र से मेजिक के छेत्र से नेक्स क्वेशन है नेलसन मंडेला अंतरराश्टी दिवस कब मनाया जाता है आपको बताना है नेलसन मंडेला जिसको भारत रत्रत पुरुषकार भी मिल चुका है जबकि आफ्रीकन थे साउथ आफ्रीका के आंसर होगा इसका B 18 जुलाई आंसर होगा इसका B 18 जुलाई नेक्स क्वेशन है राश्टी युवा दिवस 12 जन्वरी को किसकी जैनती के उपलक्ष में मनाया जाता है नेशनल यूथ डे एज अब्जेवड ऑन 12 जन्वरी तो मार्ग दा बर्थ एन्वरिसरी ओप बारा जन्वरी को किसके जन्वर दिवस पर नवसकार नवसकार most welcome वसदेव जी लक्ष जी सभी का स्वागत है राश्टी युवा दिवस आंसर होगा इसकार श्वामी विवेका नंद के जन्वर दिवस पर बिलकुल सही आंसर होगा इसकार डी नेक्स क्वेशन है विसेष विवाई अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ था आनसर है इसकार बी उनीसो चोमन आनसर होगा इसकार बी नेक्स क्वेशन पर चलते हैं नेक्स क्वेशन आपके सामने है आपको बताना है वर्ल्ड रेडियो डे विस्स रेडियो दिवस कम मनाया जाता है आंसर जो होगा इसका आंसर है इसका तेरा फर्वरी आंसर होगा इसका 13 फेव नेक्स कुश्चन है मद्र प्रदेश में चट्टानी इलाका है जो इसके लिए प्रयुक्त है मद्र प्रदेश है दा रॉकी टेरेन विच इस मोर सुटेट पॉर मद्र प्रदेश में बताना है जो चट्टानी इलाका है इन में से किस प्रकार की सिचाई के लिए उपियुक्त है जदी से बताना है answer इसका A tank irrigation बिल्कु सही है answer होगा इसका A tank irrigation next question पर चलते है निमने में से कौन सा मत्र प्रदेश का प्राक्तिक छेत्र नहीं है which among the following is not a natural region of मत्र प्रदेश मत्रप्रदेश का प्राक्टिक छेतन में से कौन सा नहीं आपको बताना है आंसरोगाइस का Western Plateau मत्रप्रदेश का कोई प्राक्टिक विभाचन नहीं है आंसरोगाइस का B, बिल्कुछ सही है एक अभ्यारण जो मद्रप्रदेश में है लेकिन राजस्तान से सटा है राजस्तान से लगा हुआ जो कि मद्रप्रदेश में अवस्तित है राजस्तान से लगा हुआ जो कि मद्रप्रदेश में अवस्तित है आंसरोगस का बी गांदी सागर नेक्स्ट क्वेशन है इंदोर में पैदा हुए सबसे लोग प्रिय गायक दोस्तों ध्यार रखेगा ये सेसन डेली रहेगा ग्यारा बज़े से और आपको अभी बारा बज़े से एकोनोमिक्स का सेसन है अनेकेडमी की लर्निंग आप पर MPPSC प्री के लिए यूनिट वाइस टेस्ट बिल्कुल फ्री होगा सटर्डे एंड संडे सटर्डे एंड संडे तो सभी लोग जोईन करेंगे लेकिन अभी आप जाकर के इसका आंसर जो है आंसर होगा इसका बी आंसर होगा इसका बी तो आप सभी को जैसे आज के लिए इतना ही दोस्तों जैसे मैंने आप सभी को बताया आनेकेडमी की लर्निंग आप पर फ्री टेस्स सीरीज यूनिट वाइस टेस्ट और फुल सलेबस टेस्ट भी फुल सलेबस टेस्ट रात में डेली साड़े आठ बजे से होता है और विल्कुल फ्री रहता है आप सभी के लिए साड़े आठ बजे से फुल सलेबस टेस्ट डेली रहता है और आप सभी के लिए free रहता है और सिर्फ इतना ही नहीं unit wise test भी आप दे सकते हैं इस Saturday और Sunday को साथ 6 unit का test होगा तो आप जरूर जोईन करेंगे बिल्कुल free लेकिन अभी चाहिए किर्ती सर्मा जी आप 4 बज़े वाली class नहीं है कल होगी कल आपके एक special session है कल और MPGK का test भी होगा 100-100 question का दो test होगे Saturday और Sunday को तो नीरज पांडे के नाम से profile है अनकेडमी की learning पर बिल्कुल free session join करने के लिए जा करके follow कर लीचे कैसे join करेंगे जिन learners को बिल्कुल नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ आपके mobile पर Google Play Store है Google Play Store install कर लीचे Google Play Store पर install कर लीचे आपके mobile पर है और install करने के बाद mobile number और email ID के माद़म से free registration करना है और free registration करने के बाद आप सभी को बताना चाहूँगा कि unacademy की learning app पर एक search box दिखेगा जहाँ पर search करें नीरज पांडे मेरी profile खुल जाएगी और profile खुलते ही आप follow कर लेंगे जिससे आपको समय पर notification प्राथ हो सके और इस code का प्रयोग करके code याद रखे मेरी profile पर recorded classes भी है जो complete हो चुके हैं उनको भी देख सकते हैं और शाथी साथ live test भी आप जोईन कर सकते हैं इंडियन पॉलिटी की आज सामको साड़े 6 बजे और MPPSC प्री का फूल से लेवर स्टेस राथ में साड़े 8 बजे प्री क्लस को ओपन करने के लिए आपको ध्यान रखना है कि code मागा जाएगा तो code आप टाइप कर देंगे P A N D E Y सटेडे को MPGK का टेस्ट चार बजे से और संडे को 12 बजे से कीवति सर्मा जी आप अभी जा करके मेरी प्रोफाइल है निरज पांडे के नाम से तो फॉलो कर लीजी आनेकेडमी की लर्निंग आपर आपको समय में साम वाले टेस्ट में आपको बता दूँगा जो की फुल सलिबस टेस्ट होता है रात में साड़े आठ बजे तो आप साड़े आठ बजे जोईन करें मैं आपको समय बता दूँगा वैसे चार बजे रहेगा एक सेसन, एक सेसन साड़े पांच बजे एक सेसन साथ बजे और एक सेसन साड़े आठ बजे यह Saturday का है और Sunday को सुबह 10 बज़े एक सेशन होगा और 10 बज़े के साथ साथ 1 बज़े 12 बज़े होगा तो सभी लोग Saturday और Sunday को Unit-Wise Test MPPSC के लिए जरूर सभी लोग जोईन करें नहीं, Unacademy की Learning App पर Saturday, Sunday, Unacademy यह जो 8.5 बज़े वाला टेस्ट होता है फुल सलेवस टेस्ट फ्री होता है Unacademy की Learning App पर, किसी टेस्ट की में बात कर रहा हूँ मेरी प्रोफाइल पर जा करके follow कर लें और class भी scheduled है तो आप enroll भी करनें जिससे आपको notification प्रात हो सके तो सभी लोग जोईन करें, तैयारी अपने जोरो पर लगा दीचे और Indian quality की भी class, ठेवरी class जोईन कर सकते हैं सामको साड़े 6 बज़े से यूनिट जो है एक पहली यूनिट रखी गई है, पहली यूनिट तैप मिस मद्वदेश का इतिहास रिस्थापत कला, जो संस्कती जो पहली यूनिट है, फर्स्ट यूनिट, एक तो वो होगी, हाँ डेली टेस्ट होता है कि इरती सरमाजी साड़े 8 बज़े से, और यहाँ पर भी यह ग्यारा बज़े से डेली टेस्ट होता है, एकडमी की लर्निंग है, पर भी डेली ग्यारा, साड़े 8 बज़े से होता है, फ्री होता है, जरूर जोइन करें, इसके अलाबा आप सभी को बता दू, हाँ, रोशनी अदो जी पहली यूनिट तो कनपर्म है, इसके सा साथ नाइन्थ यूनिट का टेस्ट होगा, और नाइन्थ यूनिट के साथ साथ एक सेवन्थ यूनिट का टेस्ट होगा, सेवन्थ यूनिट का, और प्लस एक टेस्ट मत्पदेश और भारत के में पंचायती राज विवस्था काड़ एक टेस्ट होगा, और MPGK के 100-100 क्रि चले, तो आज के लिए अभी यहां पर इतना ही, अभी हम 12 बज़े से मिलेंगे यूटूब पर, यह 11 बज़े से यह सेसन डेली रहता है, और 12 बज़े से यह सेसन, यहीं पर यूटूब पर होगा, सभी लोग जोईन कर सकते हैं, और यह अपकमिंग प्लस कोर्स है, जो आप जोईन करें सुबह 9 बज़े से, और प्लस कोर्स स्टार्ट होगा 9 जून से, 9 जून से प्लस कोर्स स्टार्ट हो रहा है, एथिक्स का, तो म दोस्ट वेल्कम रहेंगे सभी और यह दि सब्सक्रिशन नहीं लिए आपने तो सब्सक्रिशन जरूर ले लिजे क्योंकि प्री में दोनों आ रहा है आप सभी के और आपकी कंप्रीट त्यारी एक बहतर दिसा में होगी चाहे हो 2020 का हो चाहे 2020 का हो ओफर भी चल रहा है आप रहें यह ओफर जो है आप सभी के लिए बारा महीने का सब्सक्रिशन लीचे दो महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिशन मिलेगा 24 महीने का सब्सक्रिशन लिए तीन महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिशन मिलेगा लेकिन यह लिमिटेड पिरेड ऑपर है तो लिमिटेड बाद, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच